Loksabha chunav ने jalore Sirohi में एक स्पष्ट मैंडेट दिया, वैभव गहलोत को भेज दिया जोधपुर। गजेंद्र सिंह शेखावत भाषण में कह गए थे कि हमारा टाबर यहाँ आ गया है, रखना मत, वापस भेज देना। बाबू सिंह राठौड़ भी बोले थे जालोर की जनता ने दो लाख एक हजार से मायरा भर के वापस भेजा है। आज जिक्र करेंगे कि वैभव गहलोत चुनाव क्यों हारे। सिपह सालारों की टीम 24/7 पॉलिटिशियन रतन देवासी, कमाल के नेता सैम लोढ़ा, राजनीति के डॉक्टर समरजीत सिंह, सुखराम विश्नोई, अपने समाज के कद्दावर नेता, सीधे सरल सहज अंदाज वाले नेता पुखराज पाराशर, बड़े राजनीतिक विशेषज्ञ धर्मेंद्र राठौड़, हेम सिंह शेखावत जैसे सिपह सालार और Rajasthan के लिए चुनाव की कैंपेन कमेटी के अध्यक्ष, तीन बार मुख्यमंत्री, तीन बार पीसीसी चीफ, तीन बार केंद्रीय मंत्री, पांच बार के सांसद, लगातार छठी बार के विधायक अशोक गहलोत की ताबड़तोड़ कैंपेनिंग, भावुक अपील। तमाम बिंदुओं पर विश्लेषण करेंगे कि इन लोगों की भूमिका क्या रही, भाजपा कांग्रेस में क्या खेला हुआ और क्या ही हुआ कि वैभव गहलोत को सौंप देने की हृदय से भरी हुई मार्मिक अपील लोगों के जेहन में नहीं उतर पाई। क्या हुआ कि जिसको लोग अनपढ़ इलाका कहते हैं वहां एक भावुक अपील असर नहीं करती, ताबड़तोड़ कंपनियों का कैंपेन असर नहीं करता, वहां पे जाति या अपीलें असर नहीं करती। इसी पे आज विश्लेषण करेंगे। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं। डेटा पे बात करेंगे, भावनाओं पे बात करेंगे, भावों पे बात करेंगे कि वैभव गहलोत जोधपुर से दो लाख चौहत्तर हजार से हारते हैं, अपने गृह क्षेत्र से, अपना बूथ, अपना सरदारपुरा नहीं जीत पाते, जोधपुर छोड़ के जालोर आते हैं। क्या आ, गणित थी? छत्तीस percent S C S T voter, एक लाख से थोड़ा अधिक मुसलमान वोटर, डेढ़ लाख के आसपास माली वोटर और राजपूत वोट बैंक में एक सेंध की कोशिश। यह पूरा गणित था और इस सेंध के लिए भेजा गया हेम सिंह शेखावत को, धर्मेंद्र राठौड़ को, राजपूत नेता के तौर पे। तो jalore Sirohi के राजपूत भले कांग्रेस में रहे हैं लंबे समय तक, अशोक गहलोत ने आहोर की सभा में कहा भी कि यहाँ के ठिकाने कांग्रेस में रहे, तो पहले तो उन ठिकानों ने कांग्रेस से इस्तीफा देके कांग्रेस नहीं छोड़ी थी, उनको किनारे किया गया, उनको निपटाया गया। यहाँ के ठिकाने जिनके भरोसे कांग्रेस में थे उनका नाम बूटा सिंह था। अशोक गहलोत बूटा सिंह की राइवल किसी से छिपी भी नहीं। बूटा सिंह की Rajasthan में जो politics खत्म हुई उसकी बड़ी वजह अशोक गहलोत रहे हैं। और पुराने ठिकाने जिसमें भाद्राजून, सियाना जैसे ठिकाने, वो निपटे किसकी वजह से हैं, politics में किसने उन्हें किनारे किया, वो साथ दिखे लेकिन आए नहीं। फिर जो कोशिशें हुई धर्मेंद्र राठौड़, हेम सिंह शेखावत की टीम की ओर से कि हाथ पानी लेना और इस तरह का जो किया गया, ये सारी चीजें जो है इनका कोई जिक्र नहीं है क्योंकि वो कोशिशें नाकाम रही। इनकी ओर से कोशिश बसपा के प्रत्याशी का विलय करवा के एससी एसटी वोटर में डिस्ट्रक्शन ही बढ़ा गई। वैभव गहलोत आठ विधानसभा क्षेत्रों में से एक में भी चुनाव नहीं जीते। आठों विधानसभाओं का जिक्र करेंगे, आठों विधानसभाओं के नेताओं की बात करेंगे कि क्या हुआ कि साधारण व्यक्ति, साधारण परिवार बनाम एक राजवंश के पॉलिटिकल राजवंश के राजकुमार वैभव गहलोत नहीं पहुंच सके संसद, लगातार दूसरी बार कोशिश के बावजूद। आहोर पे बात करेंगे सबसे पहले, आहोर में क्या हुआ। भाजपा के विधायक छगन सिंह आहोर में चुनाव जीतते हैं 11,215 वोटों से। विधानसभा के चुनाव में खासा खींचतान होती है, लेकिन आहोर की जनता ने वैभव गहलोत को 26,266 वोटों से पीछे छोड़ा है। संध्या चौधरी, सॉरी यहां पे सरोज चौधरी को टिकट दिया गया था। संध्या चौधरी 2009 में प्रत्याशी थी, नाम याद उनका रहा। तो आहोर में सीधे तौर पे जहां पे पुखराज पाराशर भी कांग्रेस के दावेदार बताए जाते रहे हैं, उनका टिकट, तो यह जगह यहां के लोगों ने सीधे तौर पे, और यह सीट कांग्रेस के कद्दावर नेता भगराज चौधरी की सीट रही है, गोपाल सिंह भादरा जो उनकी रही है। यहाँ दो जातियां सबसे प्रभावी है, कड़बी और राजपूत। राजपूत राजपुरोहित गठबंधन सिवाना पे असर डालता है और भीनमाल पे असर डालता है, और आहोर में राजपूत और राजपुरोहित एक होकर चुनाव लड़ते हैं। इसका असर पड़ोसी सीट सिरोही पे भी पड़ता है, सुमेरपुर पे भी, बाली पे भी पड़ता है। तो यहां सीधे तौर पे नकार दिया गया। छगन सिंह जो कि खुद 11,215 वोट से जीते थे, वो loksabha chunav में अंतर 26,266 का कर लेते हैं, जबकि loksabha chunav में वोटिंग परसेंटेज कम रहा था। एक सीट की बात करें जालोर, जहां वैभव गहलोत के जो कुल मायरा है उसमें से 33,349 का अंतर दिया है। जोगेश्वर गर्ग यहां के नेता हैं, बहुत पुराने नेता, संघ विचारधारा के व्यक्ति रहे हैं, मुख्य सचेतक हैं Rajasthan की विधानसभा में। पूरे loksabha chunav में शिद्दत से अगर कोई lumbaram choudhary की कैंपेन में खड़े रहे विधायकों में से, तो पहले नंबर पे जोगेश्वर गर्ग को रखा जाएगा कि जिस तरीके से उन्होंने कैंपेन को मैनेज किया, अशोक गहलोत के खिलाफ कैंपेन को मैनेज किया, Rajasthan की कैंपेन कमेटी कांग्रेस के चीफ के खिलाफ, जिनका राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने में ना, बनाए जाने को लेकर भी राहुल गांधी उत्साहित थे, अशोक गहलोत जिन्होंने सचिन पायलट को पटकनी देने में कसर नहीं रखी, 25 सितंबर वाली घटना या उससे पहले की, व्यक्ति जो मैनेज कर लेते हैं, सौ विधायकों से 121 तक ले जाना, विधायक छोड़ के मानेसर चले जाते हैं तो मैनेज कर लेते, लेकिन जालोर में मैनेज नहीं कर पाए। जोगेश्वर गर्ग उसकी एक बड़ी वजह रही है कि संगठन के व्यक्ति, संगठन के साधारणतम कार्यकर्ता को टिकट दिया गया तो जानते थे कि क्या करना है। जोगेश्वर यहाँ पे खासे प्रभावी साबित हुए। उनकी टीम में अगर देखा जाए तो इस चुनाव में नजर नहीं आए रविंद्र सिंह बालावत, पारिवारिक विवाह का अवसर हुआ उनका, लेकिन उनके बेटे की शादी थी। लेकिन ये चीज है कि नामांकन के अलावा रविंद्र सिंह बालावत ज्यादातर नजर नहीं आए। दीप सिंह धनानी यहाँ कमान संभालते हैं। जोगेश्वर गर्ग, दीप सिंह धनानी दोनों, जोगेश्वर गर्ग का जब विधानसभा चुनाव था तो दीप सिंह धनानी यहाँ पे उनकी कैंपेन संभाल रहे थे। 19,536 से जोगेश्वर गर्ग खुद जीते थे और यहां से लुम्बाराम को जिता रहे हैं वो तैंतीस हजार चार तीन सौ उनपचास से। बात करें भीनमाल की, भीनमाल में पूरा राम चौधरी जो चुनाव करीब 1000 वोटों से हारे थे, यहां पे भाजपा की लीड चौवालीस हजार दो सौ छियालीस की होगी। सबसे बड़ी जीत लुम्बाराम की जो रही है वो यानी कि 20-21% वोट मार्जिनल वोट भीनमाल देता है। हार्डकोर हिंदुत्व का बेल्ट है। यहां राजनीति के जादूगर सचिन पायलट खेमे के नेता समरजीत सिंह कांग्रेस के विधायक हैं, इसके बावजूद चवालीस हजार से पीछे रही हैं वैभव गहलोत। वैभव गहलोत की टीम, वैभव गहलोत की जो गणित रही है वो चवालीस हजार दो सौ छियालीस से पीछे रही है। श्रवण सिंह राठौड़ जो कि वैभव गहलोत के सिपहसालार थे, भाजपा में आ गए। बहुत सारा फर्क इस वजह से पड़ा है। सांचौर सीट की बात करें अगर विधानसभा चुनाव में, सांचौर में तीन चार हजार का अंतर रहा था, लेकिन यहां पे दस हजार आठ सौ चौवालीस वोट से चुनाव हारे हैं। अगर इस सांचौर में दो कैंपेनर रहे, पहले सुखराम विश्नोई और दूसरे रहे हैं शमशेर अली सैयद, जो बसपा से लड़े थे, चौबीस पच्चीस हजार वोट लाए थे। दोनों का अगर छब्बीस हजार वोट लाए थे वो, तो यह अगर दोनों का देखें सांचौर में तो मिला के एक लाख सोलह हजार नौ सौ पचपन वोट होते हैं, लेकिन वैभव को एक करीब छियानवे ही दिला पाए, अंतर कम रहा है सीधे तौर पे। तो सांचौर में भी सुखराम या शमशेर अली सैयद, शमशेर अली सैयद को वापस कांग्रेस में लेने से सुखराम धड़ा बैक हुआ। तो समरजीत सिंह राठौड़ क्यों वोट दिलाएंगे भीनमाल में, जबकि आप उनको जिलाध्यक्ष रहते हुए गांठते नहीं हैं, सचिन पायलट होने का कहने का कहते हुए। टिकट के लिए उनको हर बार भटकना पड़ता है। उनके पिता तीन बार विधायक रहे और खुद सुचिता वाले दो बार विधायक रह चुके, अब की बार तीसरी बार खुद विधायक हैं, उनकी मदर जिला प्रमुख रही हैं। ऐसे में वैभव गहलोत का जो कैंपेन रहा वो इसी वजह से थोड़ा सा उलझा हुआ रहा कि उनकी टीम के जो लोग रहे वो साथ नजर आए, लेकिन वोटों को कन्वर्ट नहीं करवा पाए। सांचौर में क्या हुआ, कहा जाता है कि शमशेर अली सैयद जिस चुनाव में खड़े हुए सांचौर वाले में, उन्हें बिठाने की कोशिश उस वक्त नहीं की गई गहलोत खेमे की ओर से। अगर बिठा लिया जाता तो सुखराम विश्नोई ये सीट जीत जाते। सुखराम विश्नोई को मलाल था कि या उन्हें आशंका थी कि Rajasthan में जालोर की राजनीति करने वाले नेताओं ने ही शमशेर अली सैयद को इशारा किया है और शमशेर अली चुनाव लड़े हैं। मनाने मनोबल के प्रयास उस वक्त उतने नहीं हुए जितना वैभव गहलोत के चुनाव लड़ते वक्त हुए। शमशेर अली सैयद वैभव गहलोत को लड़ाने के नाम पे, वैभव गहलोत के नाम पे कांग्रेस में आ जाते हैं। सुखराम की टीम यहां से बैक होती है और डेंट जो है वो दस हजार आठ सौ चौवालीस का रह जाता है। त्रिकोणीय मुकाबला था सांचौर का विधानसभा और loksabha chunav का, वैसे समीकरण अलग है लेकिन बात करनी बनती है। तो शमशेर अली सैयद ज्यादा वोट दिलवा पाए वैभव गहलोत को या सुखराम, इस पे बड़ा सवाल है। बूथवार आंकड़े आएंगे तो कुछ और क्लियर कर सकेंगे अपन। तो अब अगर बात करें राजनीति के jalore Sirohi क्षेत्र के कद्दावर खिलाड़ी रतन देवासी की, कि रतन देवासी खुद जो है, यानी कि रानीवाड़ा वाली सीट जो है वो खुद एक लाख बारह हजार छह सौ इक्यासी वोट लाते हैं और वोट दिला पाते हैं बहत्तर हजार चवालीस वैभव गहलोत को। अंतर बाईस हजार के आसपास खुद का बताया जाता है, लेकिन चौबीस हजार पांच सौ सैंतालीस वोट से यहाँ वैभव गहलोत पिछड़ गए। रतन देवासी के लिए कहा जाता है कि उन्होंने कड़बी देवासी पैक्ट करके चुनाव लड़ा, आसानी से चुनाव जीते वो विधानसभा का। लेकिन अगर वो ये पैक्ट वैभव गहलोत के खिलाफ जाते, यानी कि देवासी कड़बी प्रत्याशी लुम्बाराम को वोट नहीं देके जो है वो वैभव गहलोत को देते, तो सामाजिक एक टूटन वापस आती और उस टूटन की वजह से रतन देवासी की आगे की politics मुश्किल होती। कौन नेता चाहेगा कि हर बार टिकट के लिए ढोक देनी पड़ती है, कामों के लिए गिड़गिड़ाना पड़ता है और फिर प्रिंस यहाँ आए हैं तो उस हिसाब से वोट दिया जाए, तो कौन नेता करेगा? ऐसा होने नहीं दिया गया रानीवाड़ा में, और रानीवाड़ा में कल भी देवासी वैक्ट बना रहा loksabha chunav में भी। लुम्बाराम चौबीस पच्चीस हजार की लीड यहां से ले जाते हैं। सिरोही सीट, सिरोही में जरूर खासा प्रभाव संयम लोढ़ा छोड़ने में सफल रहे। उटाराम देवासी जो है वो वोट पाते हैं सिरोही में एक लाख, सॉरी सिरोही में सड़सठ हजार आठ सौ निन्यानवे जो वोट हैं वो वैभव गहलोत को मिले हैं और यह अड़तीस हजार वोटों से वैभव गहलोत पीछे रहे हैं। तो उटाराम देवासी, भाजपा की टीम, लुम्बाराम का खुद का प्रभाव सिरोही जिले में अगर कहीं प्रभावी नजर आया तो वो सिरोही सीट पे नजर आया है। आबू पिंडवाड़ा की बात करें तो लुम्बाराम यहाँ सिर्फ आठ हजार वोटों से आगे रहे हैं। रेवदर की जहां कांग्रेस के विधायक हैं तो वहां जो है वो पंद्रह हजार तीन सौ चौरानवे से रेवदर इलाका, लेकिन बड़ी लीड जो लुम्बाराम को दी है, सबसे बड़ी भीनमाल ने दी है, सेकंड नंबर सिरोही ने दी और तीसरे नंबर पे जालोर रहा।
तो यह कुल मिला के जो नेता, बड़े नेता थे, सैम लोढ़ा, रतन देवासी, उनकी कोशिशें क्या रही, किस तरह से अंदरूनी चीजें फ्लोट करती हैं, प्रवासी किस तरफ गए। प्रवासी अशोक गहलोत की सभाओं में जरूर उमड़े, लेकिन वोट lumbaram choudhary की ओर गया है और lumbaram choudhary आसानी से ये चुनाव जीते हैं। वैभव गहलोत की फ्यूचर की politics क्या होगी, क्या ही होगी फ्यूचर की politics अशोक गहलोत की, क्योंकि स्थानीय नेताओं को वेटेज वाली बात पहले दिन से नजर नहीं आ रही थी, चाहे वो पोस्टर्स में जगह दिए जाने रहो, चाहे उनका मान मनोबल। मसलन की जालोर की सभा में बिश्नोई महासभा के अध्यक्ष रह चुके, दो बार के विधायक रह चुके हीरालाल बिश्नोई का मंच से नाम तक नहीं लिया गया, हीरालाल बिश्नोई के स्पीच तो छोड़िए। तो वोट ऐसे डिस्ट्रैक्ट करते गए। उनकी जो टीम थी वो टीम वो थी कि आप सरकार बना लेते हैं उसके बाद के मैनेजमेंट, और सरकार बनाने के लिए जो मैनेजमेंट होता है वो वाली टीम नहीं थी। हेम सिंह शेखावत खुद कभी कोई चुनाव नहीं लड़े न जीते। धर्मेंद्र राठौड़ चुनाव लड़े लेकिन जमान जब्त हुई थी उनकी, आ, लेकिन दूसरे पुखराज पाराशर खुद कोई चुनाव नहीं लड़े कभी। तो टीम जो थी वो वैभव गहलोत अच्छी नहीं ला पाए, प्रभावी नहीं ला पाए, लोगों को बाकी चीजें भी अपील नहीं की। ऐसा नहीं था कि आ, व्यक्ति मतलब कांग्रेस के खिलाफ कोई लहर थी, लहर होती तो कांग्रेस की या कांग्रेस गठबंधन की 11 सीटें Rajasthan में नहीं आती। हवा का रुख नहीं भांप सके अशोक गहलोत। जादूगरी जालोर में फैल रही, जादूगरी और जालोर की राशि बैठी नहीं सीधे तौर पे। सीधे सरल सहज लोग हैं, जादू समझ नहीं आया, जादू चल नहीं पाया है, समझ नहीं आया, यह भी एक चीज देखने वाली है। तो जालोर के लोगों ने क्लियर मैंडेट दिया, हमें हमारा आदमी चाहिए, हमारे बीच का, हमारे जैसा। आप ये कहते हो पढ़ा लिखा नहीं है, ठीक है, हमारी बात सुनने वाला, हमारा दुख दर्द सुनने वाला, सुनने सहलाने से व्यथाएं आदि तो हो ही जाती है, ठीक नहीं होती। तो यह जालोर के साथ रहा कि हम सबसे कम लिटरेसी हैं, उसकी उसका जिम्मेदार कौन, उसकी वजह है कौन कि कांग्रेस का गढ़ था कभी ये इलाका। हम लोग पर कैपिटा इनकम में पिछड़े हैं, हमारे लोग यहाँ नहीं बाहर एड़ियां रगड़ने को मजबूर होते हैं, किसकी वजह से? हम लोग medical, health, education, higher education, पानी के लिए संघर्ष कर रहे हैं। यह इलाका कभी सरसब्ज था, सिंचाई के पानी के लिए संघर्ष कर रहे हैं। एक बांध बन जाता है बांडी सणधरा, सिंचाई के लिए पानी नहीं दिया जा रहा है। बांध पानी रोकने के लिए बांध, पूरे हिंदुस्तान में एकमात्र उदाहरण होगा कि पानी रोकना है, क्यों रोकना है पता नहीं, नहरें नहीं बनी बांध के लिए, बड़ा आश्चर्यजनक चीज है, क्यों बन गया ऐसा? कौन इन लोगों का हामी, इनकी आवाज कभी उठी नहीं। ऐसे में आप इसलिए चुनाव नहीं जीतेंगे कि अशोक गहलोत के बेटे हैं, इसलिए नहीं जीतेंगे कि आप सत्ता में अगर पा, नौ पांच साल सत्ता में थे तो आप पहले आते, बड़ा सवाल। दूसरा एक अगेंस्ट द कड़बी माहौल चला, लेकिन दूसरी चीजें भी काम की, राम मंदिर वाली और तमाम चीजें। लेकिन बड़ी चीजें ये रही कि कांग्रेस एक प्रभावी कैंडिडेट नहीं दे पाई। लहर के बावजूद रतन देवासी पिछली बार वोट अच्छा खींच ले गए थे।
लेकिन इस बार स्थानीय वाला मुद्दा रहा, एंटी इनकम्बेंसी थी वो अगेंस्ट देवजी पटेल थी, lumbaram choudhary के खिलाफ नहीं रही। लोगों को लगा कि हमारे बीच का हमारे जैसा ही व्यक्ति है और उन्होंने उसे चुन लिया। डेमोक्रेसी अलग दिशा में जा रही है, लोग अलग विचारधारा के साथ, विचारों के साथ काम कर रहे हैं। तो कुल मिला के jalore Sirohi ने जो मैंडेट दिया उसके कई सारे कारण रहे हैं, जिसमें इन नेताओं की क्या भूमिका रही, अब क्या रहेगा jalore Sirohi का। लुम्बाराम के जो सिपह सालार रहे बड़े नेता, उन्होंने खासा प्रभावी काम किया। लेकिन अगर देखें अपन मुद्दे, मुद्दों की बात करें तो लुम्बाराम स्थानीय और तमाम उन्हीं मुद्दों पे बने रहे। लुम्बाराम की ओर से या लुम्बाराम की टीम की ओर से वैभव गहलोत या अशोक गहलोत के खिलाफ अटैक नहीं हुआ, सीधे सरल सहज चलते रहे और यही चीज जो है उनकी जीत की वजह बनी है। आपको क्या लगता है क्या कारण रहे हैं jalore Sirohi क्षेत्र में? कास्ट यहाँ पे इशू रहा है या केंद्रीय नेतृत्व इशू रहा है या इशू कोई और रहा है? हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और आप बताएं कैसा लगता है हमारा विश्लेषण आपको, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।